All right, कुछ भी डाउट है प्लीज़ चैट बॉक्स में एक बार टाइप कर देना या फिर हैंड रेज कर देना। कैमरा ऑन कर लो सब लोग अपना। ओके, तो कल हम लोग क्या देख रहे थे, that NCD model 2 is not Markov, right? And वो क्यों है? क्योंकि there is a critical state 40, जिससे हम लोग को समझ में नहीं आ रहा है कि 40 से 25 जाएगा या 40 से 0 जाएगा। It will depend on what,
उसके पहले
उसके पहले कहाँ था। So that is why it does not hold true, Markov property does not hold true. तो अब हेडिंग दो इसमें, converting non Markov to Markov, converting non Markov to Markov. कैसे कन्वर्ट करेंगे देखना। We'll make two new states, basically 40, हमारा अभी 4 स्टेट्स है। One second, let me just, अब आ-, अभी हमारे पास 4 स्टेट्स है, 0, 25, 40 एंड 60। हम लोग क्या करेंगे, इस 40 स्टेट को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक करेंगे 40 माइनस और एक करेंगे 40 प्लस। ठीक है, 40 माइनस के लिए लिखो, 40 माइनस के लिए लिखो current level is 40%, current level is 40% and previous year was, and previous year was not claim free, not claim free. 40 minus, 40 minus के लिए लिखा कि प्लस के लिए? माइनस के लिए ना, हाँ वेरी गुड। सो 40 प्लस के लिए लिखना, 40 प्लस के लिए लिखना, current level is 40%, current level is 40% and previous year was claim free, and previous year was claim free. तो इससे बेसिकली हम लोग को क्या समझ में आ रहा है कि 40, अब हमने क्या किया, 40 को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, 40 minus and 40 plus. 40 minus is current level 40% ही है, जिस दैट पहले क्लेम हुआ था, हुआ था, एंड 40 प्लस मतलब अभी हम लोग 40 पे हैं एंड पिछले साल क्लेम नहीं हुआ था, तो अब 40 प्लस पे खड़े हो। ठीक है, तो ये मेरे को सब लोग बताना, पहले सोच के बताना, एकदम तुरंत तुरंत आंसर कोई नहीं देगा। अगर मैं बोल रही हूँ एक्स एन, ये मेरा मैं बोल रही हूँ 25 given X N equal to 40 minus, ठीक है, तो दिस इज बेसिकली, बहुत फ्लिकर हो रहा है ना स्क्रीन, ये वाला स्क्रीन भी फ्लिकर हो रहा है क्या? नहीं वो तो ठीक है, बट, uh, ये
नहीं वो वाला वैसे नहीं हो रहा था जो यहाँ जो यहाँ हो रहा था।
यहाँ पे ठीक है ना, यहाँ ठीक है, ठीक है।
हाँ यहाँ ठीक है।
आप लोग जो मैंने स्क्रीन शेयर किया है वीडियो स्टूडेंट्स, uh, वो स्क्रीन को पिन कर लो आप लोग। अच्छा अब हो रहा है ना, जी मीट ऑन करने से, ठीक है। तो मैं जी मीट नहीं यहाँ पे ऑन कर रही हूँ। किसी को डाउट आएगा प्लीज़ रेज योर हैंड और you all can just unmute and you can start speaking. And आप लोग जो स्क्रीन मैंने शेयर किया है उसको पिन कर लो and then you all can, uh, easily see. जो स्क्रीन जिस पे मैं बोल रही हूँ वो स्क्रीन नहीं, जो मैंने शेयर किया उसको पिन करना। ऑल राइट, ठीक है। और कोई भी दिक्कत है तो प्लीज़ लेट मी नो। चलो, सो बेसिकली हम क्या बोल रहे हैं, एक्स हम लोग 40 माइनस पे खड़े हैं एंड प्रोबेबिलिटी कि हम 25 पे जाएंगे, इसका आंसर क्या होगा? Very good, very good, zero होगा। क्यों? 40 माइनस मतलब पहले क्लेम किया था, तो अब अगर क्लेम करेंगे तो सीधा 0 पे जाएंगे और क्लेम नहीं करेंगे तो 60 पे जाएंगे। वेरी गुड, नेक्स्ट लिखो, कॉपी कर लो इसको प्लीज। छोड़ो आज थोड़ा टेक्निकल, हाँ बोलो। करेक्ट। अब देखो,
पी ही है।
हाँ सेकेंड वाला क्या होगा, 40 माइनस पे और 0 पे जाएंगे, क्लेम किया है हमने P, very good, and 60 पे जाने का 1 माइनस पी।
पी होगा। पी। हाँ।
सिमिलरली एक बार जल्दी से हम लोग 40 प्लस के लिए देख लेते हैं। 40 प्लस पे हैं एंड 25 पे जाएंगे, क्या होगा? P, very good, 40 plus पे मतलब पिछले बार क्लेम नहीं किया था, अभी क्लेम करेंगे तो 25 पे जाएंगे। वेरी गुड, 40 प्लस पे है, 0 पे जाने का प्रोबेबिलिटी विल बी 0। क्यों?
जीरो पे एक बार।
वो गिरेगा तो
नहीं जाएगा उतना नीचे नहीं जाएगा।
क्यों
दो स्टेप
वो अगर गिरेगा
क्योंकि
नीचे थोड़ी ना जा सकता है।
पिछला बार क्लेम था क्लेम नहीं था।
दो स्टेप नहीं जा सकते। नहीं।
नहीं समझ में आया?
पिछले बार नहीं हुआ था।
40 प्लस इज बेस, सो बेसिकली ऐसे समझो, ठीक है, करंट अभी हम लोग ये करंट टाइम पीरियड है N, N plus one is future time period, N minus one is previous time period. N को हम लोग करंट मान रहे हैं, ठीक है। व्हेन आई एम सेइंग कि हम 40, क्या टाइम हो रहा है,
फोर फिफ्टी
स्टार्ट कितने बजे से होने वाला था क्लास?
बैठो मेहुल के बगल में बैठो। 40 माइनस एंड 40 प्लस, तो अगर अभी हम 40 माइनस पे खड़े, इसका मतलब we are at 40% level, discount level, मतलब हम लोग को प्रीमियम पे 40% डिस्काउंट मिल रहा है कंपनी से। माइनस का मतलब ये है कि पिछले बार हमने क्लेम किया था, there was a claim in the previous year, मतलब अगर हमने क्लेम किया था तो हम 60 से 40 माइनस पे आए हैं, राइट। 40 प्लस का मतलब है कि पिछले बार हमने क्लेम नहीं किया था, मतलब हम 25 से 40 प्लस पे आए हैं। तो अगर हर्षिता बताओ, अगर हम लोग 40 प्लस पे खड़े, अब हम लोग इस साल क्लेम करते हैं, वेरी गुड, 25 पे जाएँगे क्योंकि पिछले बार क्लेम नहीं किया था।
ट्वेंटी फाइव पे
एंड अगर क्लेम सपोज नहीं किया हमने, 40 प्लस पे खड़े हो गए तो कहाँ जाएँगे? 60 पे जाएँगे। वेरी गुड, ठीक है। तो यहाँ 25 पे जाना इज पी, 0 पे जाना इज 0 एंड 60 पे जाना will be same, 1 minus P. Understood? Understood? ठीक है, लिख लो इसको। तो हम लोग का नया स्टेट स्पेस क्या बन गया? हम लोग का नया स्टेट स्पेस क्या बन गया अभी? 0, 25, 40 minus, 40 plus and 60. This is the new state space that we have. Copy कर लो, चलो इसको एकदम समझ के पढ़ो, Markov इज वेरी इंटरेस्टिंग। ठीक है, अब हम लोग इसका ट्रांजिशन ग्राफ बनाएँगे। हाँ बोलो, सॉरी आवाज नहीं आया, वो मैं बताऊँगी, वो मैं बताऊँगी, उस पर मैं आऊँगी, रुको। तो बेसिकली अब हम लोग ट्रांजिशन ग्राफ बनाते हैं। ट्रांजिशन ग्राफ में सारे प्रोबेबिलिटी, सारे स्टेट, सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो पहले यहाँ देखो, फिर बनाना, I will give you all time. तो क्या क्या स्टेट्स है हमारे पास? 0 है, ठीक है, वी हैव 25, 40 को हमने दो पार्ट में स्प्लिट किया है, 40 plus and 40 minus and we have 1, अरे अपने आप कलर पेन कैसे चेंज हो गया, एंड वी हैव 60, ठीक है। तो अगर अभी हम लोग सपोज लेते सपोज 0 से स्टार्ट करते हैं, 0 पे खड़े, तो 0 से 25 पे जाएँगे, उसका प्रोबेबिलिटी क्या होगा?
क्लेम नहीं किया, 1 माइनस पी, वेरी गुड। 0 से 0 पे रहेंगे अगर क्लेम कर दिया तो, मतलब पी, ठीक है। This is same as NCD model 1। 25 पे खड़े, क्लेम कर दिया तो कहाँ जाएँगे? नो मैटर व्हाट, पिछले बार किया था नहीं किया था उससे फर्क नहीं पड़ता, इस बार अगर क्लेम कर रहे हो 0 पे ही जाएँगे, दो लेवल नीचे जा नहीं सकते। So this will be
P
P. 25 पे खड़े होके क्लेम कर दिया तो किस पे जाएँगे?
कर दिया तो ज़ीरो
क्लेम कर दी तो ज़ीरो
0 पे। और क्लेम नहीं किया तो
तो फोर्टी प्लस,
फोर्टी प्लस
दोनों ही फोर्टी पे जाएँगे ना।
फोर्टी प्लस पे जाएँगे।
नहीं, फोर्टी प्लस पे जाएगा।
पिछले साल
आप लोग क्या बोल रहे हो? सब 40 प्लस ही बोल रहे हैं।
पिछले साल क्लेम फ्री होगा ना?
हाँ हाँ।
पिछला साल क्लेम नहीं हुआ ना।
क्लेम फ्री था ना पिछला साल?
वेरी गुड, 40 प्लस पे जाएँगे। 40 प्लस का मतलब है क्लेम नहीं किया है, तो 40 प्लस पे अगर कोई खड़ा है मतलब पिछले बार उसने क्लेम नहीं किया था तो वो 25 से 40 पे आया ना, राइट। सो 1 माइनस पी। अब 40 प्लस पे तो देख लो 25 से all the arrows coming out of a particular state should add up to 1।
वन।
Very good. 40 plus पे खड़े, 40 प्लस पे खड़े क्लेम कर दिया तो तुम बोलो कहाँ जाएगा?
क्लेम कर दिया।
हम्म,
तो ट्वेंटी फाइव पे,
क्लेम कर दिया।
ट्वेंटी फाइव पे। आप कंफ्यूज मत कीजिए।
तुमसे पहली बात तो क्वेश्चन पूछा ही नहीं गया है, तुम बीच में आंसर कर रहे, कर दिया। बोलो,
फोर्टी प्लस पे खड़े और
क्लेम कर दिया, आराम से सोच के बोलो।
Ma'am twenty five पहले क्लेम।
Very good, very good Bhavesh, ठीक है। तो 25 पे जाएँगे। क्यों 25 पे जाएँगे? क्योंकि क्लेम नहीं किया है तो एक लेवल ही नीचे जाएँगे अगर हम इस पे क्लेम करते हैं। हर्षिता क्लियर? ठीक है, तो यहाँ पे it will be what probability?
P.
P. ठीक है, अब 40 प्लस और क्लेम नहीं किया तो कहाँ जाएँगे? 60। There is only one place, 60। ठीक है,
वन।
अब अगर 60 पे खड़े क्लेम कर दिया तो कहाँ जाएँगे?
फोर्टी नाइन।
वेरी गुड, 40 माइनस पे जाएँगे, तो 40 माइनस पे हो जाएगा पी। एंड 60 पे खड़े क्लेम नहीं किया तो 60 पे ही रहेंगे। 40 माइनस देखो, 40 माइनस से क्लेम कर दिया तो सीधा 0 पे जाएँगे with a probability of P and P.
जीरो।
And 40 minus पे क्लेम नहीं करोगे तो ऑब्वियसली 60। देख लो एक बार इसको और बनाओ खुद से, खुद से बनाने का ट्राई करो। क्लियर है?
प्लस और माइनस कैसे अपने असाइन करते हैं, मतलब कुछ भी ले सकते हैं?
यूजुअली साइंस, रुको मैं बता रही हूँ। हाँ बोलो, किसने हैंड रेज किया? हाँ, आवाज़ नहीं आ रहा।
मैम फोर्टी प्लस पे भी जा सकते तो प्रीवियस ईयर क्लेम नहीं किया होगा तो।
नहीं, और मुझे क्लियर नहीं हो रहा। वंशिका, विशाखा बोलो, वापस से बोलना।
अगर लास्ट ईयर क्लेम नहीं किया तो फोर्टी प्लस पे जा सकते थे।
60 पे खड़े हो, क्लेम नहीं किया तो क्लेम नहीं किया तो बेनिफिट मिलेगा कि उसका आपको, अ, डिसएडवांटेज मिलेगा? क्लेम नहीं करने से बेनिफिट मिलना चाहिए ना। तो आप 40 पे क्यों जाओगे? 40 पे जाओगे तो फिर आपको तो डिस-, नुकसान है, 40% डिस्काउंट मिल रहा है आपको, ऐसे आपको 60 मिलता
हाँ मतलब क्लेम कर दिया तो फोर्टी प्लस पे जा सकते थे, प्रीवियस ईयर क्लेम नहीं।
नहीं। 40 प्लस का मतलब है कि we are standing at 40 plus now and पिछले बारी क्लेम नहीं हुआ था, तो 60 से 40 जाने का मतलब है, 40 प्लस जाने का कि क्लेम हुआ है, तो 40 प्लस पे कैसे जाएगा?
नहीं।
40 माइनस पे जाएगा ना। Try to understand, 40 plus is a state, मतलब अभी अगर हम लोग 40 प्लस पे खड़े हैं तो पिछली बार क्लेम नहीं हुआ था, मतलब हम 25 से ही 40 प्लस पे आए हैं, हम 60 से नहीं आए हैं। अगर हम 60 से आए मतलब हमें, हम क्लेम हो के आए हैं। ठीक है विशाखा। अब देखो एक क्वेश्चन आता है कि क्रिटिकल स्टेट कैसे पता चलेगा। This you can only understand by reading the sum, understanding and each state को आप पकड़ो। जैसे कल हम पकड़ रहे थे हर एक स्टेट को, 60 को, 40 को, 25 को, 0 को, हम लोग देख रहे थे कि कौन से स्टेट पे अगर खड़े हैं क्लेम करेंगे तो क्या होगा। तो खाली 40 पे कंफ्यूजन आ रहा था कि 40 से 0 पे जाएँगे कि 25 पे जाएँगे। So that's a critical state. ठीक है, तो सबसे पहले I'll, uh, make you all write the steps. उसके पहले एक, uh, पहले जल्दी से ट्रांजिशन मैट्रिक्स बना लो। अब आप लोग मैट्रिक्स खुद से बना सकते हो। एंड हाँ, 40 माइनस और प्लस, इसीलिए जनरली हम लोग प्लस लिखते हैं for no, no claim and minus is for claim. उल्टा लिख सकते हो because it's up to you आप लोग क्या साइन दे रहे हो, बट एक कन्वेंशन फॉलो हो रहा है तो उसी को फॉलो करते हैं, बेटर रहेगा। ठीक है, तो ये एसी को ना ठीक करो ना, आई थिंक ये चल नहीं रहा इसको।
आप लोग पता है क्या देखोगे, कुछ कुछ सम्स, मतलब this is just a very, I will say not a very exotic NCD model, it's a very basic. कुछ कुछ N-, NCD models में होता है कि हम 40 प्लस से 40 माइनस में भी जा रहे हैं, जैसे कि सेम स्टेट में लूप होता है, जैसे यहाँ पे सेम स्टेट में लूप नहीं है। हम लोग देखेंगे कि अगर आप एक क्लेम करते हो तो आप एक ही उसी स्टेट में रहोगे, अगर आप मोर देन वन क्लेम करते हो तो आप एक लेवल नीचे जाओगे, तो वैसा भी समझ आता है, तो उसमें लूप बन जाएगा। मतलब 25 पे खड़े हैं एंड हमने क्लेम किया तो हम 25 पे रहेंगे। पर उस केस में क्या होगा, अगर आप 40 प्लस पे खड़े हो, मतलब कि लास्ट ईयर क्लेम नहीं किया था एंड वापस से क्लेम कर दिया, तो 40 माइनस पे जाएँगे, 40 प्लस पे नहीं रहेंगे। तो वो सारा बहुत अलग-अलग टाइप का एनसीडी, मतलब you will get a lot of models NCD and but NCD model अगर सम, सम में आता है, मतलब क्वेश्चन में आता है, इट्स अ गुड थिंग, क्योंकि एनसीडी थोड़ा, uh, ईजियर टू अंडरस्टैंड होता है। ऐसे तो सारे मॉडल्स आपको समझने हैं अलग-अलग टाइप के, बट एनसीडी इज समथिंग जो बहुत डिफरेंट टाइप्स का आ सकता है, ठीक है। तो वो हम लोग कंपाइलर में करेंगे। बना लो, 40 माइनस से पी हो गया यहाँ पे 0 0 0 1 माइनस पी 0 0, ठीक है। All should add to 1, the rows should add to 1। तो अब किसी ने पूछा था कि कैसे हम लोग क्रिटिकल स्टेट आइडेंटिफाई करेंगे, you all can just write 2-3 steps, जल्दी से लिख लो। मतलब basically to convert non Markov into a Markov, तो उसका स्टेप्स होता है। स्टेप नंबर 1 लिख लो, identify the critical state, identify the critical state. Second वाला, second point, redefine state space, redefine state space by redefining the critical state, by redefining the critical state. Third point, draw a new transition diagram, draw the new transition diagram.
So basically यहाँ हमने क्रिटिकल स्टेट ढूंढा 40%, उसको हमने रीडिफाइन किया 40 plus and 40 minus, and then हमने नया ट्रांजिशन ग्राफ बनाया। सो ये जो क्रिटिकल स्टेट आइडेंटिफाई करना है, this I can teach you to some extent कि ना ऐसे ऐसे आपको करना है। हम लोग सम्स करेंगे तो उससे हमारा obviously, uh, thinking power will increase, but in a, in the exam point of view will get a entirely new sum. अब ऐसा नहीं कि वो कर नहीं सकते हैं, out of 10 students 3 students 4 students आराम से कर लेते हैं उसको, टू सम एक्सटेंट और भी स्टूडेंट्स कर लेते हैं, बट वो कैसे होता है आपको थिंकिंग डेवलप करना पड़ेगा by doing the compiler sums that will be doing. ठीक है, सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। चलो नाउ लेट्स डू, यहाँ तक क्लियर है, एनसीडी मॉडल 2 क्लियर है सबको? Any doubt you all have? Now let's start with the different properties of Markov chain that we'll study. सबसे पहले लिखो irreducibility. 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 इसके नीचे लिखना, इसके नीचे लिखना, a Markov chain is said to be irreducible. A Markov chain is said to be irreducible if every state, if every state can eventually be reached, can eventually be reached from each and every state, from each and every state. So basically, ये लिख लो ये equation, PIJN is not equal to 0. इसका मीनिंग कौन समझाएगा मेरे को just by looking at the equation?
टाइम मिनिमम हो जाएगा।
मतलब आई से जे एन स्टेप में जाएगा ही जाएगा।
हाँ सही बोल रहे हैं, पर correct. So basically n steps can be any number यहाँ पे, and I and J are the two states. तो I से J में जाएगा ही जाएगा, मतलब there is, आप चाहे 10 स्टेप्स में जाओ, 20, 30, 40, 50, कितने भी स्टेप्स में जाओ, पर स्टेट I से स्टेट J में जाएगा ही जाएगा। It's a non zero probability. ठीक है, अब जैसे याद करो कल हम लोग, अच्छा मैं भी करवाऊँगी एग्जाम्पल्स, बट हम लोग कल गैम्बलिंग वाला सम कर रहे थे, याद है, जिसमें फर्स्ट स्टेट क्या था 0 एंड लास्ट स्टेट 20 था, तो 20 पे पहुँच गए, फिर किसी और स्टेट में जा सकते हैं क्या? सो बेसिकली हमारे केस में 20 से लेट्स से सपोज 10 पे जाना, 20 comma 10, in any state n, uh, by any time n, time lag n, n is the time lag, this is 0, This was zero, remember. Similarly अगर आप जीरो पे पहुंच गए, स्टेट जीरो पे, तो आप कहीं और नहीं जा सकते, ठीक है, क्लियर है सबको। सो बेसिकली इररिड्यूसिबल का ये मतलब होता है कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में हम लोग जा सकते हैं एनी नंबर ऑफ स्टेप्स। तो हमारा जो चेन है, Markov chain, is said to be irreducible. अब एक और चीज लिख लो, for not irreducibility, for not irreducibility हमारा क्राइटेरिया क्या हो जाएगा, obviously P I J N equal to zero. So basically यहाँ पे ना ये फर्क नहीं पड़ता कि आप एक स्टेप में या दो स्टेप में, बस जाना है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में आपको पहुंचना है। डजेंट मैटर कि आप वो एक स्टेप में पहुंचो या दो स्टेप में पहुंचो या कितने भी स्टेप्स में पहुंचो, that doesn't matter. Another thing, इन पूरे चेन में अगर एक भी स्टेट इररिड्यूसिबल है, मतलब जैसे हमने जो गा-, हम गैम्बलिंग वाला सम कर रहे थे उसमें ट्वेंटी से अगर आप ट्वेंटी पे पहुंच चुके हो तो आप कहीं और स्टेट पे नहीं जा सकते। तो if even one state is irreducible, मतलब ट्वेंटी पे पहुंच के कहीं और नहीं जा सकते, तो entire chain becomes irreducible. So every state has to be irreducible for the entire Markov chain to be irreducible. ठीक है, अब क्या होता है ना, कैसे क्वेश्चंस आते हैं। सपोज ये एनसीडी मॉडल आया, आपने बना दिया, now they will ask you whether the chain is irreducible और नॉट। आपको देख के क्या लग रहा है यहाँ पे, सिक्सटी पे खड़े हो, जीरो पे जा सकते हैं क्या? जा सकते हैं। फोर्टी माइनस टू स्टेप में जाओ, थ्री स्टेप में जा सकते हैं। फोर्टी पे, फोर्टी प्लस पे जीरो पे जा सकते हैं क्या? जा सकते हैं। फोर्टी माइनस पे खड़े हैं, जीरो पे जा सकते हैं क्या? या फिर सिक्सटी पे twenty five. So we can go कहीं से भी कहीं पे, यहाँ पे in our case, in this particular case, so this chain is irreducible. Clear? तो ये मॉडल जब बन जाता है ना, उसके बाद के जो स्टेप्स होते हैं वो इजी हो जाते हैं, जो ये प्रॉपर्टीज है। क्लियर? इररिड्यूसिबल, इररिड्यूसिबल क्लियर है? हाँ बोलो।
इस वाले केस में सिक्सटी से ट्वेंटी फाइव पे नहीं जा सकते।
हम्म, क्यों नहीं जा सकते सिक्सटी से ट्वेंटी फाइव? सिक्सटी से आप, अ, फोर्टी माइनस गए, फिर जीरो गए, फिर ट्वेंटी फाइव गए, तीन चार स्टेप में तो चले। It doesn't matter, it does not have to be in one single step, it can be in any number of steps, you have to reach there. अब हम लोग वो जो गैम्बलर वाला कर रहे थे, देखो मैं वो दिखा देती हूँ, डायग्राम हमने तो बनाया ही था, ट्रांजिशन ग्राफ। देखो इस वाले के लिए क्या बोलोगे, इररिड्यूसिबल है कि नहीं है?
हाँ।
इररिड्यूसिबल है। 60 पे खड़े हो 0 पे जा सकते हो, थ्री, 30 पे जा सकते हो, 30 पे खड़े हो दोनों पे जा सकते हो। सो दिस इज इररिड्यूसिबल। ये वाला के लिए क्या बोलोगे? 6 पे पहुँच गए, कहीं और जा सकते हैं क्या? याद है वो को-, अ, डाइस वाला, मैक्सिमम नंबर वाला, तो 6 पे पहुँच गए, कहीं और जा सकते हैं। This is not irreducible, this is not irreducible. And similarly gamblers वाले का भी नॉट इररिड्यूसिबल, 20 पे पहुँच गए, कहीं और नहीं जा सकते। इज दिस क्लियर? ठीक है, वेरी गुड। जब भी किसी स्टेट में, ये बहुत ही थंब रूल है, किसी में विजुअलाइज करो, जब भी किसी स्टेट में लूप है, मतलब उसी स्टेट से उसी स्टेट में, एंड वो 1 है, तो वो इररिड्यूसिबल हो जाएगा। 1 होने का क्या मतलब है? उस स्टेट में पहुँचा उसी में रह गए, अंडरस्टूड? उस स्टेट में पहुँचा उसी में रह गए। ठीक है, क्लियर है?
तो not irreducible.
Not not होगा।
Not
हाँ, नॉट इररिड्यूसिबल होगा, सॉरी, नॉट इररिड्यूसिबल होगा। यस, ठीक है। मैं एक काम करती हूँ, मैं एक, अच्छा आप लोग करो, मैं एक लैपटॉप मंगा लेती हूँ बिकॉज मुझे, मैं स्क्रीन ऑन करी तो बहुत फ्लिकर कर रहा है। चलो, सो बेसिकली इररिड्यूसिबल क्लियर है। नेक्स्ट लिखो periodicity. नेक्स्ट लिखो, ये हमारा 1 था periodicity. इसके नीचे लिखना a state in a Markov chain, a state in a Markov chain is said to be periodic, is said to be periodic with a period d, with a period d where bracket में d is greater than 1, where d is greater than 1 bracket में। जी मीट ऑन करने से बहुत फ्लिकर कर रहा है, तो मैं यहाँ पे ऑन कर लेगा, कर दो ना। अच्छा इसमें चार्ज भी नहीं है। A state, मैं शुरू से बोल रही हूँ एक बार, a state in a Markov chain is said to be periodic with period d where d is greater than 1 if a return to that state If a return to that state is possible only in a number of steps, only in a number of steps that is a multiple of d, that is a multiple of d. Full stop. Next paragraph. Next paragraph. A state that is not periodic, a state that is not periodic is said to be aperiodic, is said to be aperiodic. Full stop. A Markov chain, a Markov chain is said to be aperiodic, is said to be aperiodic if every state, if every state in that chain, in that chain is aperiodic, is aperiodic. So basically क्या समझ में आया हम लोग को periodicity से, ध्यान से सुनना, ठीक है। Let's take an example. तो क्या बोल रहे हैं कि एक स्टेट, एक state in the entire Markov chain is said to be periodic with period d if a return to that state is possible only in a number of multiple of d. तो एक Example लेते हैं, 1 2 3, ये तीन स्टेट बनाया मैंने, ठीक है। यहाँ से हम यहाँ जा सकते हैं, ये मेरा प्रोबेबिलिटीज, चलो कुछ भी चलेगा, डजेंट मैटर, ये मेरा सारा स्टेट्स दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक एक, एक एक स्टेट के लिए समझते हैं। सबसे पहले स्टेट 1 के लिए हम लोग स्टेट 1 से स्टार्ट करें, 1 से 2 पे गए, फिर वापस 1 पे आए, कितने स्टेप्स में वापस आए?
Two
2 स्टेप्स में वापस आए। 1 से 2 पे गए, फिर 3 पे गए, 3 से 2, 2 से 1, कितना स्टेप्स हुआ?
फोर।
4 स्टेप्स हुआ, है ना। और कितना पॉसिबल है ऐसा? 1 से 2, 3, 2, वापस 3, वापस 2, वापस 1, कितना हुआ?
six
कितना हुआ?
six
6 हुआ, है ना।
ये तो चलते जाए।
So just understand this thing कि इतने नंबर ऑफ स्टेप्स में हम लोग वापस से आ सकते हैं 1 पे, ठीक है। अब इस पूरे का एचसीएफ निकालूं, एचसीएफ आते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, क्या होगा इसका?
two two
2 होगा, एचसीएफ 2 होगा। तो basically this state is said to be periodic with d equal to 2।
क्लियर? 8 स्टेप्स में पॉसिबल है, फिर 10 स्टेप्स में, सो ऑन। तो इसका एचसीएफ क्या आएगा? 2, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है, 2 आया। सो ये हमारा 2 हो गया। सिमिलरली इसके लिए बताओ, स्टेट 2 के लिए बताओ, स्टेट 2 के लिए बताओ, टू, 2 से स्टार्ट करो, 2 से 1 पे गए, वापस 2 पे आ गए, 2 स्टेप्स हुआ, 4 5 6 सेम है, सेम टाइप का, तो ये भी d इक्वल टू 2 हो गया और ये भी similarly d इक्वल टू 2 हो गया।
टू ही है।
मैंने क्या लिखा है, if all the states are, if all the states are periodic, मैंने ए पीरियोडिक के लिए लिखा है, but if all the states are periodic then entire chain becomes periodic. अगर एक भी स्टेट ए पीरियोडिक है, अब अगर मैं इसमें एक ट्विस्ट लाके यहाँ पे एक और ऐसा लूप बना दूं 3 पे, अब देखो क्या ट्विस्ट है, 2 से स्टार्ट करना, 2 से 3 पे गए, 3 से 3 पे थे और फिर 2 पे, कितना स्टेप्स हुआ, 3 स्टेप्स हुआ।
Three step.
इज इट क्लियर? 3 स्टेप्स हुआ, ठीक है, श्लोक क्लियर है, 3 स्टेप्स हुआ, ओके, तो 3 स्टेप्स हुआ। सिमिलरली 4 स्टेप्स में भी आ सकते हैं, 2 से 3 नहीं, 4 नहीं होगा, 4 नहीं पॉसिबल है, 6 स्टेप्स में हो सकते हैं।
फोर भी
तो जैसे ही 3, 2 स्टेप्स में भी पॉसिबल है, ये 3 आ गया, अब इसका एचसीएफ निकलेगा, एचसीएफ क्या आएगा, एचसीएफ क्या होगा, 4 भी हो सकते हैं, एचसीएफ क्या होगा,
फोर भी तो
One.
1 आएगा HCF, is 1 greater than 1, तो वो क्या हो जाएगा, state 2 will become aperiodic.
Eight.
If one state is aperiodic, क्या लिखा है मैंने, a Markov chain is said to be aperiodic if every state in that chain is aperiodic. अब अगर 2 aperiodic है ना, यू जनरली क्या होता है, 3 भी aperiodic है, 3 कैसे aperiodic है, 3 का भी देख लो, 3 एक स्टेप में ही आ सकता है खुद में, तो ये तो बन ही गया।
वन में
1 का देखो, 1 का भी 5 हो गया ना, 1 से 2 पे गए, 2 से 3 पे गए, 3 से 3 पे थे, 5 आ गया, तो वापस से एचसीएफ 1 हो गया।
वन का भी है।
तो जब भी एक लूप आ जाए usually and the chain is irreducible, irreducible का मतलब है
मतलब कहीं से भी कहीं
कहीं
कहीं से भी कहीं जा सकते हैं, and there is a loop in that particular state, in any one state, तो वो पूरा चेन एपीरियोडिक हो जाता है। अभी मैं ये लिखवाऊंगी सारे रूल्स, बट क्लियर हुआ ये चीज, पीरियोडिक एपीरियोडिक?
मतलब अगर पीरियोडिक हो या एपीरियोडिक हो, जो डी आ रहा है वो सबका सेम रहेगा। मतलब जैसे
मतलब अगर देखो यूजुअली ऐसा जरूरी नहीं है कि सेम होगा, कि सबका d इक्वल टू 2 है, d इक्वल टू 2 है, बट जनरली 2 होता है यूजुअली हम लोग के केसेस में, बिकॉज हम लोग का बहुत छोटा सा स्टेट, हम लोग बहुत कम 4-5 स्टेट्स ही लेते हैं, तो 2 स्टेप्स में हम आ जाते हैं। बट हाँ 3 भी हो सकता है HCF, anything other than 1 हो सकता है, कोई इशू नहीं है।
D is sir.
हाँ, d is the HCF, d is the HCF of the number of steps of coming back in that particular state, that is one thing, ठीक है। अनदर थिंग, एक सेकेंड रुकना, अनदर थिंग यहाँ पे एक चीज कि, अ, जैसे तुम बोल रहे हैं कि हर एक स्टेट का, टू है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि टू हो, बट अगर हम लोग बोलते हैं कि एक भी यहाँ पे ए पीरियोडिक हो गया तो हम लोग फिर देखते हैं, एंड अगर एक भी पीरियोडिक ए पीरियोडिक, एक भी ए पीरियोडिक हो गया तो हमारा पूरा चेन अब पीरियोडिक नहीं है। बस अगर सारे स्टेट्स पीरियोडिक है तो ही चेन ए तो ही चेन पीरियोडिक रहेगा। अब एक लाइन लिख लो पहले, फिर मैं डाउट लेती हूँ। Hence if return back to same state is possible, जो मैंने यहाँ पे ये लूप बना के दिखाया, you all can make this in your copy, ठीक है, मैं जो भी ये सब बना रही हूँ। Hence if return back to same state is possible, it is always aperiodic. तो जो मैंने लिखाया है ना बेसिकली, मैंने क्या, जो मैंने बोला कि अगर इररिड्यूसिबल है, अगर इररिड्यूसिबल है and there is a loop, तो हमेशा वो क्या हो जाएगा, एपीरियोडिक। ये लिख के रखो।
अच्छा, ए पीरियोडिक तभी होगा जब आपका one because D is greater than one, one आ रहा है।
यस श्लोक,
मैम तो इसका मतलब एक पीरियोडिक और पीरियोडिक एक ही उसमें नहीं आ सकता।
नहीं, या एक ही चीज होगा ना, दोनों चीज नहीं हो सकता। जैसे यहाँ पे थ्री ए पीरियोडिक हो गया, टू बी हो गया एंड वन भी उसके वजह से हो गया। एक
तो मतलब हमको बस एक ही आइडेंटिफाई करना है।
करेक्ट, वेरी गुड। एक ही आइडेंटिफाई करोगे तो बोल सकते हो कि चेन पीरियोडिक है या नहीं है, क्योंकि अगर एक ही ए पीरियोडिक निकल गया तो चेन अब पीरियोडिक नहीं है, ठीक है। ए पीरियोडिक के लिए पर सारे स्टेट्स ए पीरियोडिक होने पड़ेंगे। देखो मैंने क्या लिखा है, Markov chain is said to be aperiodic if every state in that chain is aperiodic. Usually irreducible, uh, irreducible है और लूप है तो वो एपीरियोडिक अपने आप हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग देना, long term distribution of Markov chain. Long term distribution of Markov chain, इसके नीचे लिखो Stationary Distribution, ठीक है। तो अब डेफिनेशन लिखना है, देखो पाई नीचे में बार इक्वल टू लिखना pi one pi two pi n is a stationary distribution. इसके बाद is a stationary distribution. Basically pi bar के लिए हम लोग बोल रहे हैं is a stationary distribution for a Markov chain, for a Markov chain with n states, with n, n states and with transition matrix P and with transition matrix P, capital P. If following situations, if following conditions लिख दो, if following conditions hold for all j in S, small j capital S, hold for all j in S, hold for all j small j in S. अब देखो कंडीशंस लिख लो। बेसिकली क्या है पहले समझो, बहुत ही अजीब लग रहा होगा देख के कि ये क्या पाई आ गया इधर। बेसिकली जो ये स्टेट्स हमने बनाया Markov चेन, ठीक है, एनसीडी मॉडल हमने बनाया, हम देखना चाहते हैं कि लॉन्ग रन में, let's say suppose after 10 years, 20 years, 30 years, depending on the business, उसका उस बिजनेस का लॉन्ग रन कॉन्सेप्ट क्या है। इन द लॉन्ग रन हमारा प्रोबेबिलिटी क्या होगा या फिर हमारे हमारा distribution क्या होगा स्टेट्स का, मतलब कि probability of being in state 1, state 2, state 3, whatever जितने भी नंबर ऑफ स्टेट्स है, that long run distribution is basically your stationary distribution. Stationary का मीनिंग हम लोग और अच्छे से समझेंगे टाइम सीरीज में, बट स्टेशनरी का मीनिंग ये होता है कि स्टेबल हो गया, it will not change any more, the distribution will not change with time, that is your stationary distribution. तो मतलब लॉन्ग रन में आफ्टर 20 इयर्स क्या मेरा stationary distribution है या फिर मेरा क्या लॉन्ग रन distribution है, probability of being in all the states. तो एक एक करके देखो, यहाँ पे पहले इसको समझते हैं। पाई बार का मतलब यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, pi 1 pi 2। So basically pi bar is a vector, which constitutes the probabilities, ये सारे हमारे probabilities हैं of being in the respective state, 1, 2, 3, 4 जो भी। Obviously, since these are probabilities, it should be greater than equal to 0, it cannot be negative, and also obviously it should be less than equal to 1 also. This is there. And another thing, all should add up to 1. Why? Because वो जो row था probability matrix में row adds up to 1, तो यहाँ पे भी all these should add up to 1. इसका क्या मतलब है समझो, इसका एक बार इसका मतलब कोई समझा सकता है, कोई इंटरप्रेट कर सकता है, कल के क्लास से रिलेटेड है,
रो वेक्टर इनटू वो करने से।
लॉजिकली कोई मीनिंग समझा सकता है इसका, हम क्या कर रहे हैं इधर?
पाई तो पाई बार जो है वो वेक्टर ही, अ, वो प्रोबेबिलिटी का वेक्टर है ना।
ठीक है अनुषा, और, और कुछ? यस पुनीत,
एक्स नॉट की तरह यूज कर
हाँ करेक्ट, काइंड ऑफ। तुम क्या बोल रहे हैं?
मतलब पाई बार प्रोबेबिलिटी का वेक्टर है और पी भी वो प्रोबेबिलिटी है, मतलब वो हम लोग जो ट्रांजिशन मैट्रिक्स बना रहे हैं।
हाँ,
ये सिंगुलर होगा।
एक स्टेप बाद P is what? P is one step transition matrix ना, तो ये क्या है?
हम्म,
ये हम लोग का करंट स्टेट स्पेस है, मतलब करंट distribution है। जैसे हम लोग कल एक्स नॉट लिख रहे थे 0 1 0, तो वो हम लोग का क्या है, करंट एक्स टू लिख रहे थे, हम लोग का करंट distribution है, correct. That multiplying by P मतलब हम लोग वन स्टेप आगे जा रहे हैं, उसके बाद भी हम लोग का स्टे-, हम लोग का स्टेट्स का प्रोबेबिलिटीज सेम आ रहा है, हम लोग का distribution चेंज नहीं हो रहा, क्योंकि इन द लॉन्ग रन अगर हमारा पूरा चेन एक स्टेप आगे और जाता है तो भी distribution सेम रहेगा, तभी उसको हम लोग स्टेशनरी बोलेंगे, तभी उसको लॉन्ग रन बोलेंगे। मतलब लॉन्ग रन में इट इज नॉट चेंजिंग। 100, हम लोग एक्स हंड्रेड पे पहुँच गए, into P, this gives us 101, this will give us 101. This and this are same. When this and this are same, मतलब आप अपना लॉन्ग रन में पहुँच चुके हो। Understood? Understood? Yes or no? So basically we can say x100 equal to x101 is basically equal to our pi bar. ये इतना आगे जा चुका है कि अब एक स्टेप और हम जंप करें, jump is a wrong word, एक स्टेप आगे और हम जाएँ तो भी सेम रहेगा। Very good. अब इसके नीचे थोड़ा थ्योरी लिखना है, लिखो results related to stationary distribution. Results heading देना, results related to stationary distribution. इसमें 4 पॉइंट्स है। पहला पॉइंट लिखना, a Markov chain, a Markov chain with a finite state space with a finite state space, finite state space मतलब
स्टेट्स डिफाइंड है।
states finite है, n number of states नहीं है, मतलब infinity states नहीं है. A Markov chain with a finite state space has at least one stationary distribution, has at least one stationary distribution, full stop. A Markov chain with infinite state space,
Three point.
same point, same point. A Markov chain with infinite state space doesn't have a stationary distribution. Doesn't have a stationary distribution. Second point, a Markov chain that has a finite state space, a Markov chain that has a finite state space and is irreducible, and is irreducible has a unique stationary distribution, has a unique stationary distribution. Third point, a Markov chain, if a Markov chain, if a Markov chain is irreducible, is irreducible, then all the states, then all the states in the state space, in the state space have the same period, have the same period, full stop. Same point. Hence if, hence if one is aperiodic, one is aperiodic, the chain is aperiodic. The chain is aperiodic. Last point, fourth point likho. If a Markov chain has a finite state space, if a Markov chain has a finite state space, and is irreducible and is irreducible and is aperiodic and is aperiodic, then in the long run, then in the long run, the probability of being in state J, the probability of being in state J is given by, is given by pi j, pi j. तो बेसिकली हम लोग क्या-क्या समझे यहाँ पे? सबसे पहला क्या बोल रहे हैं, अगर इनफाइनाइट फर्स्ट, एक बार फर्स्ट पॉइंट सब लोग रीड करो खुद से। अगर इनफाइनाइट स्टेट स्पेस होगा तो Stationary distribution नहीं होगा, ठीक है।
हाँ।
अगर फाइनाइट होगा तो एटलीस्ट एक, at least one stationary distribution there will be for sure, एक तो हो गई।
तो
फाइनाइट होगा एंड सेकंड पॉइंट रीड करो,
Irreducible.
फाइनाइट होगा एंड इरिड्यूसिबल होगा, so there will be a unique, मतलब एक ही यूनिक Stationary Distribution, यूनिक। अच्छा क्या डिफरेंस हुआ, फाइनाइट स्टेट स्पेस है तो बोल रहे हैं at least one stationary distribution तो फॉर श्योर होगा। फॉर एग्जाम्पल मेहुल का जो Stationary Distribution आया मेरा अलग आ रहा है, कैन बी पॉसिबल। बट अगर इरिड्यूसिबल है, अगर इरिड्यूसिबल है तो यूनिक होगा, मतलब जो उसका आएगा आंसर वो मेरा आना चाहिए। क्लियर? ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहे हैं, फाइनाइट भी होगा, इरिड्यूसिबल भी होगा, थर्ड पॉइंट, एंड एपीरियोडिक भी होगा, तो it will be unique and can be evaluated, मतलब हम लोग उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, I will show you the calculation की कैलकुलेशन कैसे करते हैं। इज दिस क्लियर? अब दो तीन एग्जाम्पल्स लेते हैं, आप लोग को लिखने का वैसा ज़रूरत नहीं है, लिख भी सकते हो। तो दो तीन एग्जाम्पल्स, सपोज हम क्या बोल रहे हैं इसी को इलेबोरेट करने के लिए, ये मैं स्टेट्स ले रही हूँ, ठीक है, एंड यहाँ पे लेट्स सपोज ये पूरा पॉसिबिलिटीज है एंड इसके यहाँ पे एक लूप बना देते हैं। ये क्या है, फाइनाइट स्टेट स्पेस है, फाइनाइट है, फाइनाइट है। इरिड्यूसिबल है क्या? इरिड्यूसिबल है क्या?
हाँ हाँ।
हाँ।
कैसे, कहीं से भी कहीं जा सकते हैं। एपीरियोडिक है क्या?
हाँ, aperiodic.
हाँ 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 हाँ।
एपीरियोडिक भी है, ठीक है। तो एटलीस्ट यहाँ पे एक Stationary Distribution पॉसिबल होगा, है ना, unique stationary and we can evaluate. अब एक और चीज लिखना, इट डजेंट मैटर जब आप Stationary Distribution कैलकुलेट करोगे ना, इट विल नॉट मैटर कि आप कहाँ से स्टार्ट करो। जैसे कल मैंने लिखा था एक्स जीरो इज थर्टी परसेंट, तो हमने लिखा था जीरो वन जीरो, एक्स जीरो के लिए हमने जीरो वन जीरो लिखा था। तो आज यहाँ पे डजेंट मैटर कि आप थर्टी से स्टार्ट करो, जीरो से स्टार्ट करो, सिक्सटी से, लॉन्ग रन कॉन्सेप्ट है, तो आपका Distribution सेम ही आना चाहे आप कोई भी लेवल से स्टार्ट करो, it doesn't matter. You start from, इस, इस केस में you start from four five, at the end doesn't matter, ठीक है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलो। तो इस केस में बोलो फाइनाइट है,
हम्म।
हाँ।
इरिड्यूसिबल है,
हाँ।
नहीं नहीं।
हाँ।
हाँ हाँ।
Irreducible.
इरिड्यूसिबल है क्या?
हाँ।
हाँ हाँ।
कोई कहीं भी जा रहा है।
इरिड्यूसिबल है ऑब्वियसली, यस इरिड्यूसिबल है। एपीरियोडिक है क्या?
नहीं।
नहीं।
Aperiodic नहीं।
नहीं नहीं।
ए पीरियोडिक नहीं है।
नहीं।
एपीरियोडिक है क्या?
पीरियोडिक।
नहीं।
पीरियोडिक है।
पीरियोडिक है तो periodicity क्या है एक स्टेट का? लेट्स सपोज स्टेट टू का क्या है?
वन।
फोर है फोर।
फोर है, फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन, इस स्टेप्स में पहुँच सकता है टू से टू में, तो इसका डी क्या हो जाएगा? फोर, तो periodicity फोर हो गया।
फोर।
तो यहाँ पे इस केस में हम लोग क्या बोलेंगे? There is at least one unique stationary distribution. Evaluate में भी नहीं कर सकते हैं because this is not aperiodic, ठीक है।
हम इवैल्यूएट क्यों नहीं कर सकते?
ऑलराइट, एपीरियोडिक नहीं है ना। थर्ड पॉइंट रीड करो जो मैंने लिखाया। अब एक एग्जाम्पल लो, चलो क्वेश्चन है बेसिकली, एग्जाम्पल या क्वेश्चन जो भी लिखना है। वन,
हम इवैल्यूएटेड का एक बार बताइए ना, किसमें हो सकता है किसमें नहीं हो सकता।
थर्ड पॉइंट रीड करो। थर्ड पॉइंट में क्या लिखा है एक बार रीड करो जोर से,
If a Markov chain is irreducible, then all the states in the state space have the same period, and if one is aperiodic, the chain is aperiodic.
और कुछ नहीं लिखा है।
हाँ।
So basically it can be evaluated. हाँ, एंड उसके बाद वाला देखो ना, part four, if a Markov chain has a finite state space, irreducible and is aperiodic, then in the long run the probability of being in state J is given in pi j. इसका मतलब it can be evaluated.
Okay.
Fourth point का मतलब।
ठीक है, ये मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, यहाँ पे क्या क्या पता चल रहा है हम लोग को। फाइनाइट है क्या?
हाँ।
फाइनाइट है। इरिड्यूसिबल है क्या? एपीरियोडिक है क्या? बताओ।
Irreducible.
Irreducible नहीं है।
Irreducible है।
Irreducible है तो सब
Irreducible तो है हाँ हाँ ठीक।
कोई
इरिड्यूसिबल है क्या?
अरे आज पता नहीं।
Irreducible
एपीरियोडिक है क्या? इसीलिए मैंने कल क्या बोला था रश्मि को, अभी वो चीज़ देख लो, उसके लिए भी एप्लीकेबल है। सोच के बोलो, प्रेरणा कंफ्यूज हो रही है तुम्हारे आंसर से।
एपीरियोडिक है।
ठीक है, हाँ तनिष्क, वेरी गुड, एपीरियोडिक है क्योंकि there is a loop and it's irreducible, देख के पता चल रहा है इट्स एपीरियोडिक। हर्षिता, एपीरियोडिक का मतलब क्या है?
मैम डी वन होता है।
क्या वन होता है?
डी।
डी वन होता है, मतलब हाँ डी वन होता है एपीरियोडिक, तुम सही बोल रही हो। उसका मतलब क्या है डी वन होने का? कि उसी स्टेट से उसी स्टेट में हम जा सकते हैं इन वन स्टेप, यही था, है ना? ओके, तो अब इसका हम लोग को Stationary Distribution निकालना है। देखो कैसे निकालेंगे। क्या लिखाया था मैंने?
Probability of B
ये लिखाया था।
हम्म, हाँ।
पी हम लोग को पता है क्या?
यहाँ
हाँ।
हर्षिता, ये वाला पी मैंने सही लिखा है कि गलत? ट्रांजिशन ग्राफ से देख के बताओ, सही लिखा है? और यहाँ हो जाएगा, ये मैं मिटा रही हूँ एक बार, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करो। एक्चुअली कॉमा नहीं दोगे तो बेटर रहेगा, बट डजंट। सॉल्व करो।
पाई वन पाई टू अपने हिसाब से वैसे ही कुछ भी।
मतलब ये रो वेक्टर ही हुआ ना पाई वन पाई
पाई वन पाई टू ही लेना चाहिए क्योंकि स्टेट वन और स्टेट टू है। अगर स्टेट ए बी सी होता तो पाई ए पाई बी लेते। तुम क्या बोल रही हो? रो वेक्टर होगा। हाँ हाँ हाँ। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे? मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन यूज करो। This entire thing into this, so basically 0.4 pi 1 plus 0.1 pi 2, 0.6 pi 1 plus 0.9 pi 2 equal to pi 1 pi 2। Equate करो।
इनवर्स से सॉल्व नहीं कर सकते।
नहीं, उतना मेहनत क्यों करना है। अब इसको और इसको इक्वेट करो, इसको और इसको इक्वेट करो एंड आंसर बताओ क्या आएगा।
अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो ये फ्री का चार पाँच मार्क मिलता है इसमें। यहाँ पे दो स्टेट है तो थ्री मार्क्स होगा, बट फोर स्टेट्स फाइव स्टेट्स के भी आते हैं तो वो फ्री का फोर मार्क्स है फाइव मार्क्स है, क्योंकि आपको खाली कैलकुलेशंस करना है और कुछ दिमाग एक्स्ट्रा नहीं लगाना।
तो हम सेम इक्वेशन बोल रहे हैं।
किसने बोला ये चीज़? तनिष्क। तनिष्क अब तुम ही बताओगे कि एक और, क्योंकि तुम्हारे नाम में स्टैट्स लिखा हुआ है, तो तुम ही बताओ कि अब इसमें एक और इक्वेशन हम अपना क्या बना सकते हैं। कोई नहीं बोलेगा, सब मन में सोचेंगे, क्योंकि मेरे को पता है आधे लोग को आंसर ही नहीं पता है, बट स्टिल चलो। ये क्या होना चाहिए?
Y two equal to one.
Very good, very good, तुम एकदम सही लिखा है स्टैट्स अपना नाम। Pi one plus pi two equal to one, ये एक हम लोग का इक्वेशन है। ये क्यों? क्योंकि ये बोल रहा है कि ये दोनों इक्वेशन सॉल्व करने से एक ही आ रहा है, एक ही आ रहा है,
हाँ।
हम्म।
तो ये तो हम लोग को हमने लिया ही नहीं, ये तो गिवन है। लॉन्ग रन में तुम या तो वन पे हो या तो टू पे होगा, हवा में थोड़ी होगा। ठीक है, चलो करो solve. You have two equations and two unknowns, solve करो। हमेशा ना एक पाई में कन्वर्ट करने का कोशिश करो, मतलब पाई वन के फॉर्म में ले आओ और फिर उसको इक्वेट कर दो। जैसे यहाँ पे ये पूरा चीज़ पाई वन है एंड यहाँ पे आप लिख सकते हो इसको पाई वन के फॉर्म में ले आओ। एक बार शॉर्टकट समझो कैसे करते हैं यूजुअली। तो यहाँ पे पाई वन इक्वल टू क्या हो जाएगा वो बोलना,
Zero point one pi two by zero point six.
Zero point one five two.
ये हो जाएगा, और यहाँ पे पाई वन हो जाएगा वन माइनस पाई टू, तो पाई टू पाई टू आ गया, अब उसको इक्वेट कर दो तो पाई टू सॉल्व हो जाएगा, और फिर पाई टू सॉल्व हो गया तो पाई वन अपने आप आ जाएगा। आराम से करो, हड़बड़ नहीं है।
इसमें Y two zero point eight five seven Y one zero point
Five two four by five है।
एक बार उसमें बताना, अम, फ्रैक्शंस में
point one by
Five two five two four by
कौन सा सिक्स बाई सेवन है।
Y
Five one one by seven और
Five one one by seven.
ठीक है, आया। इसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ पाई टू इतना ज़्यादा क्यों आ रहा है लॉन्ग रन में? ग्राफ देख के बताना, क्योंकि वन से टू पे जाना जीरो पॉइंट सिक्स है और टू से टू पे रहने का जीरो पॉइंट नाइन है, इतना हाई प्रोबेबिलिटी है, तो सब टू पे टेंड कर रहे हैं, इसलिए टू का सिक्स बाय सेवन है।
ये सब आपको सोचना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। So basically our distribution, a long run distribution is 1 by 7, नहीं अब डेसिमल्स में भी इसको लिख देना 4 टू 5 डेसिमल्स में, ठीक है। This is my pi bar. Next example लो, एग्जाम्पल नंबर 2। हो गया सबका?
मैम
हम्म,
फाइव
पहले तो देखो ये वाला अगर इक्वेशन ले रहे हो तो ये आएगा पाई वन इक्वल, मतलब एक सिंगल पाई में कन्वर्ट कर लो सबको। क्या आया? Pi one equal to zero point one, pi two by zero point six आया इसको लेने से। एंड इसको कैसे लिख सकते हैं? वन माइन मतलब पाई वन क्या लिख सकते हैं? वन माइनस पाई टू लिख सकते हैं। अब इन दोनों को इक्वेट कर दो, पाई टू आ जाएगा। एग्जाम्पल नंबर 2 देखना, तो यहाँ पे फाइनाइट है क्या?
हम्म।
फाइनाइट है। इरिड्यूसिबल है क्या?
हाँ।
नहीं।
नहीं नहीं नहीं।
नहीं नहीं, वन को नहीं जा सकते।
नहीं है, वन में नहीं जा सकता ना।
वन को नहीं।
कितना जल्दी हाँ बोल देते हो ना तुम लोग, तुरंत एकदम। इरिड्यूसिबल है क्या?
नहीं,
नहीं।
कैसे नहीं है?
वन पे जाने
क्योंकि एक एब्जॉर्बिंग स्टेट नहीं है कोई।
वेरी गुड। क्यों नहीं जा सकते? क्या है बताओ, क्यों नहीं, क्यों इरिड्यूसिबल नहीं है?
वन पे नहीं जा सकते, थ्री से
1 पे नहीं जा सकते, 3 से 1 पे, 2 से 1 पे, सो इट इज नॉट। ऐसे लिखते हैं अपने। यूजुअली बहुत लोग क्या होते हैं ना, ओवर स्मार्ट होते हैं, तो उन लोग क्या लिख के आएँगे पता है एग्जाम में? इट इज, इट इज इरिड्यूसिबल है, इट इज रिड्यूसिबल लिख के आएँगे। नहीं, आपको नॉट इरिड्यूसिबल लिखना है, नॉट वर्ड यूज करना है, इंग्लिश नहीं लगाना है अपना कि इरिड्यूसिबल है तो ऑपोजिट रिड्यूसिबल होगा, ठीक है। नॉट इरिड्यूसिबल लिख के आओगे, रिड्यूसिबल नहीं लिख के आओगे। जहाँ इंग्लिश यूज करना है वहाँ तो आप लोग करते नहीं हो। चलो अब इसके बाद अभी कौन ज्वाइन कर रहा है, सो कुछ नहीं समझ आएगा, एक घंटे बाद तो ज्वाइन कर रहा है ये मरूफ खान, तुम्हें कुछ नहीं समझ में आएगा मरूफ, तुम एक घंटे बाद ज्वाइन कर रहे हो। नॉट इरिड्यूसिबल, ठीक है। अब इसके बाद और क्या थर्ड, अब देखो इरिड्यूसिबल तो नहीं, मतलब है ही नहीं, तो आगे हम लोग को बढ़ना ही नहीं चाहिए क्योंकि यूनिक distribution है ही नहीं, ढूंढते रह जाओगे, है ना, नहीं मिलेगा। बट चलो बढ़ जाते हैं आगे, बताओ पीरियोडिक है कि नहीं। स्टेट 1 का बताओ, स्टेट वन में नो रिटर्न पॉसिबल, तो ए पीरियोडिक हो गया है ना, तो ये ए पीरियोडिक है।
हाँ।
स्टेट टू लूप है, इतना घूरो मत हर्षिता, लूप है, ए पीरियोडिक।
हम्म।
थ्री
मैम एक ए पीरियोडिक हो गया तो पूरा इक्वेशन ही ए पीरियोडिक हो गया।
वो कब होता है, वो कब होता है वो लॉजिक, जब वो इररिड्यूसिबल होता है तब सारे डॉट्स को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो ये भी ये भी एपीरियोडिक, ये भी एपीरियोडिक, पूरा चेन एपीरियोडिक, बट फर्क ही नहीं पड़ता क्योंकि ये इररिड्यूसिबल नहीं है, तो हम लोग आगे नहीं भरेंगे, Stationary Distribution इवैल्यूएट कर ही नहीं सकते, यूनिक Stationary Distribution एग्जिस्ट ही नहीं करता। Is this clear to all? Third example लिखो।
तो ये फर्स्ट पॉइंट जैसा हो गया, has at least one stationary distribution.
हम्म, करेक्ट। अरे यार
फाइनाइट कैसे होता है? फाइनाइट कैसे होता है? फाइनाइट देखा मतलब ये इसमें पीरियोडिक ही लिखेंगे बाकी। फाइनाइट कैसे होता है?
स्क्रीन पे कुछ आ गया ना, एक सेकेंड।
एलिमेंट कैसे होता है? फाइनाइट मतलब ये तो नहीं है।
नहीं छुट्टी नहीं,
वहाँ तक चला गया बस।
मैम फाइनाइट मान अ, मतलब कि
मुझे एक मिनट देना, ठीक है।
पाँच मिनट लीजिए।
फाइनाइट मतलब क्या?